सारंपूर्थ आसील मुख्या लेपर स्थेथ ग्रामिट नर्वदा बैंक की शाखा में शहरी शेत्र था ग्रामिट शेत्र के लोगों को आधार कार्ड का एक मात सेंटर होने से परिशानी का सामना करना पड़ रहा है शाशन द्वारा पहले आधार कार्ड सरकारी एवं प्राइविट बनाए चारे थे कुछ कारण वश प्राइविट केंद्र पर आधार कार्ड बनना बंद हो गए है वर्तमान में ताहसिन मुक्यालाइपार नर्बदा ग्रामिंड बैंक में एक सेंटर पाधर कार्ड बनाये जा रहे हैं आधर कार्ड बनवाने के लिए काफी संख्यामें लोग नर्बदा ग्रामिंड बैंक में रहे हैं जिसे महाँ पर काफी भीड लगी रहती है स्कूल शिक्षन सतर चालू होने वाला है इस कारण से बच्चों के एडमिशन के लिए भी आधार कार्ट के लिए भीड़ बढ़ रही है जाद अधाद में लोगों ने आधार कार्ट बनने में परिशानी आ रही है आधारकार्ट बनवाने के लिए भारी भीर से बचने के लिए लोग इस गर्मी में भी सुबह से बैंक में आकर लाइम में घंटों लगाकर आधारकार्ट बनवा रहे हैं बैंक में एक दिन से 15 वा 20 आधारकार्ट के कूपन बन पाते हैं बाकी लोगों को खाली हाद खर लोटना पड़ता है जिसे नागरिकों को इंगरामिन जनता तरह महीं लाएं बच्चों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है आगामिस कूश शिक्षन सत्र में च्छाथ-चात्राओं के अधार कार्ड की अनी वारिता को देखते हुए अनी संस्थानों पर भी अधार कार्ड बनाने सेंटर स्थापित होना चाहिए या जीला परिशासन को प्राइवेट सेंटर चलाने वालों को आधार बनाने का काम देना चाहिए ताकि शिक्षन सत्र में च्छाथ-चात्राओं को प्रवेश के लिए आधार कार्ड के लिए भटटटना नहीं पड़ेगा नागरिकों ने कलेक्टर राजगर से मांग किये कि आधार कार्ड बनाने में आरही परिशाने को देखते हुए आधार कार्ड के लिए अनिस सेंटर खोले जाए अनिता आधार कार्ड बनाने के लिए प्राइवेट सेंटर खोले जाए कि पते बार आचुके थूं या किया बोला इन्हें? कि बोला कि आना शाओं बढ़ी आते हैं और फिर आना बाद में कला आना कर देते हैं झाल झाल